हेलो एवरीवन, मैं शिल्पा, shilpacookingfood में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ spring roll की recipe. इसे banana बहुत आसान है, ये बहुत आसान तरीके से बन जाएगा। तो चलिए हम video शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं सब्जियों को पहले से काट के रखी थी। यहाँ मैं लंबे लंबे में पत्ता गोभी काट ली हूँ। यहाँ दो गाजर भी मैं लंबे शेप में काटी हूँ और दो शिमला मिर्च है, इसे भी काट के ले ली हूँ। बारीक कटा हुआ लहसुन ली हूँ, बारीक कटा हुआ अदरक, दो से तीन हरी मिर्च एकदम बारीक कटी हुई और एक बड़ा साइज प्याज, इसे भी मैं लंबा लंबा चॉप कर ली हूँ। सब्जियाँ रेडी हो गई हैं। अब यहाँ एक कढ़ाई में हम डालेंगे सिर्फ एक चम्मच तेल। तेल ज़्यादा नहीं डालिएगा, बस बहुत थोड़ा सा तेल रखेंगे और फ्लेम को हम एकदम हाई रखेंगे। अब यहाँ तेल गरम हो गया है, इसमें हम डाल देंगे लहसुन और लहसुन को हम एक से दो मिनट अच्छे से भून लेंगे। एकदम बढ़िया से नहीं भूनिएगा, थोड़ा सा कच्चापन इसका निकल जाए, बस इतना ही भूनना है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम अदरक और साथ में ही ऐड करेंगे हरी मिर्च। बस अब इन दोनों को हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे भी हम भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना, सिर्फ कच्चापन निकालना है, इतना ही भूनना है। तो यहाँ देखिए लहसुन अदरक मिर्ची अच्छे से भुन गया है। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे हम प्याज। ध्यान रहे यहाँ पे आप, अ, फ्लेम को हाई ही रखें ताकि हमारी सब्जियाँ जो हैं वो पानी ना छोड़े। बस हम प्याज को भी अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे, एकदम से नहीं गलाएंगे, बस थोड़ा सा हम इसे सॉफ्ट करेंगे। तो ये देखिए प्याज सॉफ्ट हो गया। अब इसके अंदर डाल देंगे हम, अ, जो गाजर काट के रखे थे वो, और साथ में ही डाल देंगे शिमला मिर्च। अब इन दोनों को भी हम एकदम अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम थोड़ा सा गला लेंगे। मैं बार-बार कह रही हूँ कि फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे ताकि, अ, पानी सब्जियाँ ना छोड़े। बस ये देखिए ये भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पत्ता गोभी। सारा पत्ता गोभी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम सब्जियों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। सब्जी, सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है, अ, इसमें थोड़ा सा क्रंचनेस रहना चाहिए। ये जब हम इसे, अ, फ्राई करेंगे ना तब भी सब्जियां अच्छे से पक जाएंगी। तो यहाँ देखिए पत्ता गोभी भी हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे काली मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच और डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। बस अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, एकदम बढ़िया से हम इसे मिलाएंगे। एक मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे सॉसेस। तो यहाँ मैं डाली हूँ एक बड़ा चम्मच वाइट विनेगर, एक चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें टमाटो केचप। अब इसे हम एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। मिला के एक से डेढ़ मिनट हम और रखेंगे, बस इससे ज़्यादा हम नहीं रखेंगे, नहीं तो सब्जियां पानी छोड़ देंगी। बस अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसे हम ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। तो यहाँ हो गया है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और सब्जियों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए।
तो ये देखिए यहाँ मैं निकाल ली हूँ। बस अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो यहाँ मैं ली हूँ एक बाउल। एक बाउल में हम डाल देंगे एक कप मैदा और उसी कप से आधा कप डालेंगे हम कॉर्नफ्लोर। ये देखिए, अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका हम एक लिक्विड बैटर रेडी कर लेंगे। एकदम लिक्विड रखना है। ये देखिए, अभी ये थोड़ा सा थिक है, इसमें हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे और इसे हम थोड़ा सा और लिक्विड बनाएंगे। ये देखिए, एकदम अच्छे से हम मिला देंगे, बैटर बन के रेडी हो गया। अब हम बैटर को चेक कैसे करेंगे, लेंगे हम एक चम्मच और इसको हम इसके अंदर डिप करेंगे और पीछे की साइड हम हाथ से ऐसे खींचेंगे। तो देखिए एक चिकनी सी लाइन बन गई है और बैटर इधर उधर नहीं जा रहा है, तो मतलब ये, अ, बैटर एकदम परफेक्ट बन के रेडी है। अब यहाँ एक कटोरी में ली हूँ दो से तीन चम्मच मैदा, इसे थोड़ा सा हम पानी, अ, लगा के हम स्लरी रेडी कर लेंगे। ये एकदम फेविकोल जैसे दिखना चाहिए, ऐसी लगे। ये देखिए एकदम बढ़िया से स्लरी बन के रेडी है। अब यहाँ हम दूसरे को-, कटोरी में लिए हैं थोड़ा सा अरारोट डस्टिंग करने के लिए। अब इस पर हम रखेंगे एक पैन या तवा रख लीजिए आप। अब इसमें हम थोड़ा सा बैटर डालेंगे और हम चारों तरफ इसे घुमा के ऐसे फैला लेंगे और फ्लेम को रखेंगे हम लो। लो फ्लेम पे हम इसे बनाएंगे ताकि ये नीचे से पकड़े नहीं और ये अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए हल्का हल्का सा पक रहा है। ये जब पकने लगेगा तो नीचे से अपने आप छोड़ देगा। आप नॉन स्टिक पैन में ही इसे बनाएं, ये नॉन स्टिक पैन में ही अच्छे से बन पाएगा। बस अब इसे हम ऐसे छुड़ा लेंगे, आराम से ही छुड़ाएं, बहुत जलता है ये। तो इसे मैं निकाल के रख ली हूँ। अब हम दूसरी बारी भी ऐसे ही डाल देंगे, चारों तरफ फैला देंगे। जिसमें एक्स्ट्रा होता है उसे हम वापस से, अ, उसी बाउल में डाल देंगे। इसे एक से दो मिनट लगेगा पकने में, ऐसे हम पकने देंगे। तो ये देखिए ये पक गया है। अब हम इसे ऐसे निकाल लेते हैं और इसे हम प्लेट में डाल देते हैं। ये देखिए अब इसके ऊपर से हम थोड़ा अरारोट डस्टिंग कर देंगे ताकि ये एक दूसरे में चिपके नहीं। बस इसी तरह हम सारे सीड्स बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए ये भी बन के रेडी हो गया। अब हम इसे निकाल लेते हैं, बचा के निकालें, बहुत ज़्यादा जलता है ये। बस इसे भी हम प्लेट में डालेंगे, ऊपर से डस्टिंग कर देंगे। अब चलते हैं हम फीलिंग भरने। तो यहाँ देखिए जो हम फीलिंग बना के रेडी किए थे वो एकदम से ये ठंडा हो गया है। अब हम एक सीट को लेंगे और इसके ऊपर हम ये जो फीलिंग बना के रेडी किए थे वो रख देंगे और साइड से हम दोनों तरफ से इसे ऐसे मोड़ेंगे। उसके बाद इधर से हम इसे रैप कर देंगे और जो ये थोड़ा सा जगह खाली है ना, इसके ऊपर हम थोड़ी सी स्लरी लगा देंगे जो मैदा का हम बना के रखे थे। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, पैक कर देंगे। ये देखिए ऐसे हम पैक करके रख देंगे। इसी तरह हम सारा बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ देखिए सब बन के रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने। तो यहाँ मैं तेल गर्म होने के लिए पहले से रखी थी। फ्लेम को रखी हूँ मैं मीडियम मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब इसमें हम एक एक करके डाल देंगे। आप चाहें तो एक ही बार फ्राई करें या चाहें तो दो बार करें।
एक बार में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, दो बार फ्राई करने में ये कम टाइम में ही फ्राई हो जाता है। तो इसे हम नीचे से एकदम लाल और क्रिस्पी होने देंगे, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। तो ये देखिए नीचे से एकदम क्रिस्पी हो गया है। अब इसे हम पलट के दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बस जब दूसरी साइड ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी लाल हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसे हम सर्व कर लेते हैं। आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मैं तोड़ के दिखाती हूँ आप लोगों को कि देखिए कितना आसानी से टूट रहा है और कितना बढ़िया बन के रेडी हुआ है। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा और पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बनाओ खाओ एंजॉय करो।